कपास का घटता रकबा क्या बनाएगा कपास को सोना? आइए समझने की कोशिश करते हैं। फसल सीजन 2023-24 में कपास का उत्पादन अपने 15 साल के निचले स्तर पर पहुंच गया है। इस सीजन में भारतीय कपास की फसल का आकार 170 किलोग्राम की दो सौ चौरानवे लाख दस हजार गांठ होने का लगाया गया है। कहा जा रहा है कि कपास उत्पादन में ये गिरावट खराब मौसम और कीट के प्रकोप की वजह से आई है। वहीं व्यापार संगठन कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अतुल गनात्रा का कहना है कि कम उत्पादन और अधिक कपास की खपत के कारण हमारी बैलेंस शीट बिगड़ चुकी है। कपास की खेती के लिए तीन लाख हेक्टेयर के लक्ष्य की तुलना में कपास की खेती का क्षेत्रफल सिर्फ पौने दो लाख हेक्टेयर है। कपास की खेती का क्षेत्रफल पंजाब में इस मौसम में पहली बार दो लाख हेक्टेयर से कम हो चुका है। पंजाब में नब्बे के दशक में सात लाख हेक्टेयर में कपास की खेती होती थी, लेकिन बाद के वर्षों में धीरे धीरे ये खेती कम होती चली गई। 2012-13 की अगर बात करें तो 2012-13 में कपास की खेती चार लाख इक्यासी हज़ार हेक्टेयर में हुई थी और वहीं 2017-18 में और ज़्यादा घटकर दो लाख इक्यानवे हज़ार हेक्टेयर पर सिमट गई, जबकि 2018-19 में कपास की खेती दो लाख अड़सठ हज़ार हेक्टेयर क्षेत्रफल में हुई, तो वहीं 2019-20 में दो लाख अड़तालीस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्रफल में खेती देखने को मिली, जबकि 2020-21 की अगर बात की जाए तो 2020-21 में दो लाख इक्यावन हज़ार हेक्टेयर में खेती की गई और वहीं 2021-22 में दो लाख इक्यावन हज़ार हेक्टेयर क्षेत्रफल में कपास की खेती की गई, यानी 2020-21 और 21-22 में क्षेत्रफल सेम रहा। वहीं पंजाब की मंडियों में नौ लाख अस्सी हज़ार क्विंटल के आसपास कपास की आवक देखने को मिली है। इसमें से भारतीय कपास निगम ने यानी सीसीआई ने सिर्फ एक लाख छिहत्तर हज़ार क्विंटल ही कपास खरीदा है, जबकि निजी व्यापारियों ने सात लाख अठानवे हज़ार क्विंटल कपास खरीदा है और वहीं दो लाख छियालीस हज़ार क्विंटल कपास कम दरों पर खरीदा गया है, यानी MSP से नीचे खरीदा गया है। आपको बता दें कि फिलहाल MSP छः हज़ार नौ सौ रुपये तय की गई है, लेकिन बाजार में कपास का भाव बावन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बिकता हुआ दिखाई दिया है। ऐसे में बाजार जानकार ये मानकर चल रहे हैं कि आगे चलकर कपास सफ़ेद सोना बनता हुआ दिखाई दे सकता है। फिलहाल बाजारों में देखने को मिल रहा है कि कपास की कीमतों में तेजी की स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है। धीरे धीरे खरीदारी बढ़ रही है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में कपास सफ़ेद सोना बन सकता है। Bureau report, market times TV.